हेलो गाइस, आज मैं बताने वाली हूँ आप लोग को साड़ी से गरारा ड्रेस। बट इसमें क्या रहेगा, नीचे का जो है हमारा चुन्नट वाला स्कर्ट बनेगा। तो सबसे पहले ये मैंने पाइपिंग लिया है ग्रीन कलर का, दो मीटर यूज़ होगा। एंड ये हमारा आइकॉन फैब्रिक है, आइकॉन बोलिए या फिर क्रैप बोलिए, ये हमारा पाँच मीटर है। और ये साड़ी है साढ़े पाँच मीटर की, तो ये उनको पसंद नहीं थी, तो उन्होंने बोला कि इसका कुछ ड्रेस बना दो हैवी सा, मतलब पार्टी वेयर ड्रेस। तो मैं आज इसी से ड्रेस बनाऊंगी। और ये तीन मीटर मैंने कैन कैन लिया है। आपको अगर यहाँ तक समझ आ गया होगा तो ठीक है, अगर नहीं समझ आया तो डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा मैंने कितना क्या लिया है, सब आप वहाँ मैं मेंशन कर दूँगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो इसमें चुन्नट वाली स्कर्ट बनेगी, तो हम लोग का जो अस्तर होगा वो अम्ब्रेला कट में फोल्ड होकर cutting होगी। तो मैं यहाँ से कमर का माप ले रही हूँ, यहाँ से मैं बारह रखूँगी और ये फोर फोल्ड है इस तरह से, तो मैं कमर यहाँ बारह रख रही हूँ। और मैं अपने बारे में आज आप लोग को बहुत सारी बातें बताऊंगी। मैं पहले भी वीडियो बनाती थी 2020 में जब लॉकडाउन था, तो आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ से मैं लंबाई लूँगी छत्तीस और जो हमारी कमर है वो रहेगी दो इंची की पट्टी ऐड होगी उसमें, तो हमारी अड़तीस मतलब थर्टी एट हमारी अस्तर की लंबाई होगी। हमारी जो दो इंची छोटी होती है अस्तर की लंबाई, तो इस तरह से मैं इसको राउंड शेप दे दे रही हूँ। अब हम इसे कट कर लेंगे और यहाँ जो छोटा पड़ रहा है उसको हम इस साइड से उठा के वहाँ पर ही मैं जॉइंट करेंगे। तो आप लोग देखते रहिए और मेरी बातें सुनते भी रहिएगा। तो मैं टिकटॉक बनाती थी 2020 में पेपर की ड्रेस, बट मैं पहनती नहीं थी, मैं किसी और को पहनाती थी। अगर आप लोग को इसके बारे में भी जानना या फिर देखना है ड्रेस तो मेरे को कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोग को ज़रूर ड्रेस दिखाऊंगी। क्योंकि मेरे पास फ़ोटो तो नहीं है, लेकिन ये टकाटक है ना, उसमें वो सब वीडियो चली गई है। तो उसमें मेरे जब टिकटॉक में फॉलोअर्स थे वो थे तीन लाख, बट क्या हुआ, जैसे ही मैं फेमस हुई वैसे ही टिकटॉक बैंड हो गए। तो उस टाइम पे मुझे रोना भी नहीं आया। अब क्यों नहीं आया नहीं मालूम। बहुत लोग मुझसे पूछे कि आपको ख़राब नहीं लगा, इतना आपका फॉलोअर्स है, रोना तो आया होगा, रोई तो ज़रूर होगी। हम बोले नहीं नहीं रोए, वो भी मैं बताऊंगी आगे आगे, देखते रहिए और सुनते रहिए। तो यहाँ मैंने जॉइन कर लिया है, अब मैं इसको कट कर दूँगी।
तो इस टाइप की cutting तो मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, इसलिए मैं थोड़ी आज बकबक भी कर ले रही हूँ। अब मैं ऊपर का पार्ट कट करूँगी। तो इसको मैंने फोर फोल्ड किया है एंड शोल्डर में ये सीवलेस रहेगा तो शोल्डर में ये हैवी है, एक्सेल साइज़ में बन रहा है, तो इसलिए मैं शोल्डर साढ़े छः ले रही हूँ। अगर पतली दुबली लड़की रहेगी तो छः लेंगे या साढ़े पाँच लेंगे। तो इस तरह से आर्म होल भी मैं साढ़े छः ली हूँ। इस तरह से राउंड शेप देते हुए मैं चेस्ट का माप दस लगा रही हूँ एंड यहाँ से दो इंची एक्स्ट्रा बारह, और इसकी लंबाई मैं ले लूँगी साढ़े पंद्रह। यहाँ से मैं साढ़े पंद्रह पे निशान लगा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ही मैं मैं लगा रही हूँ। कमर रहेगी नौ और टेकिंग का एक इंची जाएगा और यहाँ से भी मैं दो इंची मार्जिन रख रही हूँ। तो इस तरह से हमारी टोटल रहेगी बारह। और आप ये देख सकते हैं चार इंची पे मैंने टेकिंग का निशान लगाया है और ऊपर से पाँच इंची पे। और ये फ्रंट साइड थोड़ा गहरा रहेगा एंड बैक साइड थोड़ा आप देख सकते हैं ज़्यादा लेंगे। अब मैं इसको यहाँ से हल्का सा राउंड शेप कर दूँगी और इसको कट कर दूँगी। तो टिकटॉक बैन होने के बाद मैं क्यों नहीं रोई, क्योंकि मेरे पापा को परमिशन नहीं था और जो पेपर की ड्रेस पहनती थी उसे भी परमिशन नहीं था। घर से, गांव से उसको भी फ़ोन आते थे कि क्या ड्रेस पहनती है आपकी बेटी, तो उसको भी मन नहीं करता था क्योंकि बहुत बिहारी है ना, समझ सकते हैं बिहारी में बहुत ये सब होता है। अब मेरे पापा को नहीं पसंद था और मेरे पापा तो देखते नहीं थे, फिर भी मैं छुप छुप के वीडियो बना लेती थी, बट मेरे जो बड़े भैया हैं वो दिखा देते थे। तो वैसे ही मुझे रोना नहीं आया, हमें तो बंद करना ही था एक ना एक दिन, पापा के डांट मार से तो बचना ही था। तो हम लोग सोचे थे कि टिकटॉक जल्दी से बैंड हो जाए और हम लोग ये सब वीडियो बनाना छोड़ दें। तो टिकटॉक भी बैंड हो गया, इसलिए मुझे रोना नहीं आया। तो मैं आपको दिखाऊंगी मैं किस टाइप की ड्रेस बनाती थी। उसमें तो मेरे million million views and like भी चले गए थे, इसलिए मेरे इतने फॉलोअर्स जल्दी हो गए थे। तो अब मैं यहाँ से नेक ले रही हूँ। तो नेक आप देख सकते हैं मैं कितना ले रही हूँ, मैं छः ले रही हूँ, बट हम तिरछा करेंगे ना तो वो सात आ जाएगा। तो इस तरह से मैं इसको शेप दे रही हूँ। इसमें मैं पान गला नेक रखूँगी, यानी कि सात है, सात हम लोग डीप जितना रखें सात रखें, आप चाहो तो कम भी रख सकते हैं ज़्यादा भी रख सकते हैं। और ये बैक का है, बैक हम रखेंगे स्क्वायर, इसको अच्छे से सेट कर ले रहे हैं। एंड बैक का जो नेक रहेगा वो स्क्वायर रहेगा। यहाँ से तीन पे निशान लगा रहे हैं एंड यहाँ साढ़े नौ पे, और इस तरह से इसको स्क्वायर देंगे। बट हमें क्या करना है, इसमें स्ट्रेट नहीं करना, हल्का सा तिरछा, नीचे से हमें पतला रखना, ऊपर से चौड़ा करना है। तो इस तरह से हमें इसका नेक रखना है। मैं कट कर दे रही हूँ।
तो ये हमारी बैक नेक है और ये मैंने पट्टी कट किया है कमर की एंड जो हमारी मोटी सी पट्टी लगेगी बैक डोरी के लिए पाँच इंची की पट्टी कट की है। अब मैं इस साड़ी से आपको बताती हूँ क्या करना है, कैसे करना है। पहले तो मैं साइड से इसको कट कर लूँगी, इस साइड से, और ये हमारी यूज़ भी हो जाएगी। तो इसको मैंने कट कर लिया। उसके बाद मैं क्या करूँगी, जहाँ तक हमारा आंचल स्टार्ट होता है, ये आप देख सकते हैं नीचे का स्कर्ट बनेगा चुन्नट वाला, और यहाँ से हमारा आंचल स्टार्ट हुआ है, तो यहाँ से हम इसको कट कर लेंगे, यहाँ से कट कर लेंगे और ये हमारे ऊपर वाली पार्ट बनेगी। तो इस तरह से अब मैं इसको कट कर रही हूँ। एक बार आप ध्यान से फिर से देख लीजिए। और इसकी घेर भी काफ़ी होगी, मतलब ये बहुत अच्छा बनने वाला है। अगर आपको इसकी स्टिचिंग देखनी होगी तो कमेंट कीजिएगा। तो मैं इस तरह से इसको अलग कर लूँगी। तो उसके बाद क्या हुआ, मैं पापा उस टाइम पे टिकटॉक नहीं चलाते थे, कुछ वैसा नहीं चलाते थे, है ना। तो मैं पापा को तो पता ही नहीं चलता था, मैं वीडियो छुप छुप के बना ही लेती थी, बट मैं भैया तो बता देते थे। यहाँ तक तो आप लोगों को पता चल गया। अब आधी स्टोरी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी आप लोग को। तो यहाँ से मैं इसकी लेंथ पहले कट करूँगी, जो हमारी स्कर्ट की लेंथ होगी, यहाँ मैं निशान लगा ले रही हूँ। तो मैं थर्टी एट पे निशान लगाऊंगी क्योंकि लेंथ फोर्टी है, ऊपर की दो इंची की पट्टी रहेगी। तो यहाँ से मैं कट कर ले रही हूँ। और जो नीचे का बॉर्डर है, वो जो पतला सा बॉर्डर है वो उन्हें नहीं पसंद है, उसको मैं अंदर साइड से फोल्ड कर लूँगी। तो ऊपर से मैं डायरेक्ट तीन इंची से निशान लगा रही हूँ, उसको अलग कर दूँगी, कट कर लूँगी यानी कि। तो ये थी मेरी पेपर 2020 की स्टोरी। स्टोरी क्या, 2020 की जो भी आप समझिए। मैं अप्रैल में वीडियो बनाना स्टार्ट की एंड जून, जून तक फेमस तो हो गई थी, बट जुलाई में बैंड हो गया। तो ठीक है, उस टाइम पे पापा को नहीं पसंद था और पापा के ख़िलाफ़ जाके काम करना ये तो अच्छा नहीं लगता है, अच्छी बात है भी नहीं, किसी को नहीं करना चाहिए। पापा परमिशन दे चुके हैं वीडियो बनाने के लिए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब यहाँ तक आप देख सकते हैं, ये आंचल से मैं इसको कट कर रही हूँ। तो ये सिर्फ फ्रंट पार्ट मैं कट करूँगी, बैक पार्ट जो रहेगा वो प्लेन रहेगा। तो इस तरह से मैं इसको कट कर लूँगी। स्ट्रेट कट कर रही हूँ क्योंकि इधर जो पार्ट है इससे हमारा चुन्नट बनेगा। तो इसी तरह से मैं थोड़ा एक्स्ट्रा लेते हुए हाफ़ इंची, एक इंची एक्स्ट्रा लेकर कट करें। जब आप उसको चिपका लें, उसके बाद उसको अलग कर दें। तो इस तरह से इसकी cutting हो चुकी है। तो अब ये जो बॉर्डर भी मैंने कट कर लिया था, क्योंकि मैंने सोचा कट कर लेती हूँ, बाद में मैं निकाल लूँगी। तो इस तरह से मैं निकाल ले रही हूँ। आप आराम आराम से निकालिएगा। मुझे पता था कि इसमें थोड़ी बड़ी बड़ी टाँके लगे हैं, इसलिए मैं इस तरह से टान टान के निकाली हूँ। अब मैं बैक पार्ट की आपको दिखा रही हूँ, जो मैंने साइड से कट किया था, इसको मैं बैक पार्ट में यूज़ कर लूँगी। तो इस तरह से इसको अच्छे से डबल फोल्ड करते हुए मैं सेट कर रही हूँ एंड इसको इसके ऊपर रखते हुए कट कर लूँगी वैसे ही सेम। मैं बता रही हूँ, आप लोग को समझ तो आ रहा होगा ना। तो इस तरह से आप थोड़ा समझ जाइए, क्योंकि मैं इस टाइप की cutting बता चुकी हूँ, फिर भी मैं बता रही हूँ और थोड़ी अपनी स्टोरी भी सुना दे रही हूँ आप लोग को। स्टोरी जो मेरे साथ हुआ है, मैं इतना आगे तक जाकर फिर पीछे आकर फिर मेहनत की हूँ। और एक बात आप लोग बताइएगा, आप लोग मुझे कहाँ से देखे हो, यूट्यूब से या फिर इंस्टा से? कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ तक सारे मेरे इंस्टा वाले ही आए हैं मुझे यूट्यूब में देखने, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि इंस्टा पे मेरे बहुत फॉलोअर्स है, एक लाख फॉलोअर्स है, यानी कि दो लाख होने वाले हैं। कब होंगे, कब मैं अच्छी सी ड्रेस बनाऊंगी, तो जल्दी से दो लाख फॉलोअर्स कर दीजिए कि मैं फिर से अच्छी सी एक ड्रेस बना सकूं। तो इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। अब मैं इसको इस तरह से सेंटर से कट करके ऊपर वाली पार्ट, मतलब जो हमारी चुन्नट बनेगी, तो इसकी लेंथ में ऊपर वाले की टोटल लेंथ मैं रख रही हूँ थर्टी फाइव, उधर पंद्रह है और इधर आप देख सकते हैं पच्चीस है। तो इस तरह से मैं ज्वाइन कर लूँगी दोनों साइड से एंड बीच में चुन्नट बना लूँगी। अब मैं उसके लिए भी अस्तर कट कर रही हूँ जो हमारे ऊपर वाला चुन्नट के लिए, तो मैं अम्ब्रेला कट में ही फोल्ड कट कर दे रही हूँ, क्योंकि हमारी जो फैब्रिक थी वो ज़्यादा बच गई थी, तो मैं कट कर रही हूँ। तो अब यहाँ से आप ध्यान दीजिएगा, उसको छोड़ दीजिए जो मैं पहले अभी निशान विशान लगाई हूँ वो सब छोड़ दीजिए आप। अब यहाँ से आप देखिएगा, ये भी हमारी, ये तो मैं लगा रही थी निशान, बट ये निशान को आप नज़रअंदाज कीजिए, क्योंकि अब यहाँ से मैं आपको बता रही हूँ, नीचे से हमें पूरी जितनी भी घेर है उसको हम लोग ले लेंगे। नीचे से पहले घेर ले लेंगे, क्योंकि ये अस्तर है, ठीक है, थोड़ी हमें घेर चाहिए, तो नीचे से जितनी भी घेर है, जितना नीचे से हम लोग लेंगे उतना घेर ज़्यादा होगा। तो मैं नीचे से इसका घेर को ले रही हूँ, फिर ऊपर से मैं जितना भी होगा उतना ले लूँगी, क्योंकि हम लोग उसको चुन्नट देकर कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ऊपर से मैं ले रही हूँ, यहाँ से मैं पहले तो छोड़ दे रही हूँ पंद्रह, उसके बाद आप देख सकते हैं, यानी कि यहाँ से मैं बारह पे निशान लगा रही हूँ।
और जो भी आएगा उसको फिर हम लोग चुन्नट बना देंगे। मैंने इसकी लंबाई रखी है अठारह। ये दो इंची छोटी रहती है, ठीक है? अस्तर हमेशा दो इंची छोटी रहती है। अब मैं कैन कैन को आपको दिखाती हूँ। पहले तो हमें इसको फोर फोल्ड फोर फोल्ड कर रही हूँ मतलब आपको समझाने के लिए इस तरह से हमें टू फोल्ड करना है, ठीक है? पहले सेंटर से कट करेंगे, उसके बाद हमें टू फोल्ड करना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको मेरी स्टोरी सुननी है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं नेक्स्ट पार्ट में आप लोग को इसकी स्टोरी भी बताऊंगी और स्टिचिंग तो मैं लेकर आऊँगी। तो इस तरह से मैंने इसको कट कर लिया है। अब मैं इसको टू फोल्ड करूँगी। इसको थोड़ी मोटी बना रही हूँ, हार्ड बना रही हूँ कि हमारा कैन कैन जो है वो खड़ा रहे। इसको मैं इस तरह से अब टू फोल्ड करके इसमें पट्टी बनाऊंगी। पट्टी यानी कि चुन्नट वाली चौड़ी पट्टी, छोटी छोटी चुन्नट प्लेट्स नहीं बनाऊंगी, सॉरी पट्टी मैं बोल रही थी, सॉरी प्लेट्स बनाएंगे चौड़ी चौड़ी। इसी तरह से हमें स्कर्ट के नीचे इसको लगाना है। तो अब मिलते हैं पार्ट टू में।